कार खरीदने से पहले लोगों के दिमाग में बहुत सारा कंफ्यूजन रहता है, इसीलिए मैं कंपैरिजन वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं। दोनों ही कारें Maruti Suzuki की हैं और एक तरफ आपको देखने को मिलेगी फेस लिफ्ट यहाँ पर Swift और दूसरी तरफ न्यू एज BALENO. तो सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी इसी वीडियो में, क्या इसके प्राइस रहने वाले हैं, क्या इंटीरियर Exterior है, वो सारी चीज़ इसी वीडियो में बताऊंगा।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पे। और आज हम यहां पर बात कर रहे हैं Maruti Suzuki Swift VXI optional variant की,
Maruti Suzuki baleno की। BALENO का ये वेरिएंट है टॉप वेरिएंट यानी कि अल्फा वेरिएंट।
इसके अंदर क्या-क्या फीचर्स मिलेंगे और इसके क्या प्राइस रहने वाले हैं, वो सारी चीज़ मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो को शुरू से आखिर तक ज़रूर देखें। सबसे पहले अगर बात करें इस कार के इंजन के बारे में तो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी यानी 1.2 लीटर तीन सिलेंडर इंजन के साथ में ये कार आपको मिलेगी। और इंजन टाइप इसके अंदर आता है जेट सीरीज वाला। और यहीं पर मैक्सिमम पावर की बात की जाए तो 80.0 bhp power generate करती है सत्तावन सौ आरपीएम पर और टॉर्क 111.7 एनएम पावर जनरेट करती है तैंतालीस सौ आरपीएम पर। ड्राइव रेंज लगभग लगभग 918 किलोमीटर की इसकी रहती है। और यहीं पर अगर बात करें इसके ट्रांसमिशन की तो मैनुअल ट्रांसमिशन में 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ में ये कार आप देख रहे हैं।
ये सबसे पहले अगर बात करें डिमेंशन और कैपेसिटी की तो लेंथ इसकी उनतालीस सौ नब्बे एम एम के समथिंग आपको मिलेगी, विड्थ सत्रह सौ पैंतालीस एम एम, हाइट पंद्रह सौ एम एम और इसमें व्हील बेस पच्चीस सौ बीस एम एम के आपको देखने को मिल जाएंगे। और इसमें वेट कार का 920 केजी के समथिंग आपको देखने को मिलेगा।
इस कार के अंदर बहुत सारे ऐसे एडिशनल फीचर हैं जो कि आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे, जैसे कि आपका आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन इसके अंदर आता है, फ्यूल टैंक, बड़ा फ्यूल टैंक इस कार के अंदर आता है, टर्निंग रेडियस बहुत ही कम है 4.8 है। वहीं पर व्हील साइज आपको 14 इंच का इसमें आपको मिल जाएगा। 6 एयरबैग इस कार के अंदर आपके आ जाएंगे। वहीं पर रियर पार्किंग सेंसर आ जाते हैं। टच स्क्रीन सिस्टम भी इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा 7 इंच वाला।
जैसे क्रूज कंट्रोल है, हेड अप डिस्प्ले है, कीलेस एंट्री और आपका push start stop button, rear में एसी वेंट, एलईडी लाइट्स, ये सारी चीज़ आपको इस वीडियो में मिलेंगी। 360 व्यू कैमरा भी इसमें आता है, 6 एयरबैग आते हैं।
और यहीं पर हम बात कर लेते हैं इस कार के डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ इस कार की अड़तीस सौ साठ एम एम आपको मिल जाएगी, विड्थ मिलती है सत्रह सौ पैंतीस एम एम, हाइट मिलती है पंद्रह सौ बीस एम एम, व्हील बेस मिलते हैं चौबीस सौ पचास एम एम। वहीं पर वेट की अगर बात करें इस कार के अंदर कितना वजन है तो 920 केजी वजन भी इस कार के अंदर आपको मिल जाएगा। वहीं पर बात करते हैं इसके डोर की तो 5 डोर आपको मिल जाते हैं।
अगर बात करें इसके इंजन की तो इंजन इसमें 1.2 लीटर के सीरीज इंजन मिलता है जो ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी में आता है और पावर अट्ठासी पॉइंट पचास बी एच पी जनरेट करता है 6000 आरपीएम पर और टॉर्क एक सौ तेरह एन एम पावर जनरेट करता है चौवालीस सौ आरपीएम पर। 4 सिलेंडर इंजन इस कार का है, इसी वजह से ये साइलेंट चलती है और माइलेज भी ज़्यादा देती है।
फ्रंट लुक से देखा जाए तो कुछ इस टाइप से आपको ये कार देखने को मिलेगी। फ्रंट में सुजुकी का लोगो, वहीं पर ग्रिल मिल जाती है नीचे की साइड में ब्लैक कलर की कुछ इस टाइप से, अंदर की साइड में हॉर्न मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें मिल जाती हैं। ये कुछ इस टाइप से देख रहे हैं और एक हॉर्न, दो हॉर्न मिलते हैं इसमें। और यहीं पर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से नीचे की साइड में कवर है कार और ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है एक सौ तिरसठ एम एम का, जो कि ठीक है। यहाँ पर देखते हैं तो प्रोजेक्टर हेलोजन लैंप मिल जाते हैं, ये कुछ इस टाइप से इंडिकेटर मिल जाते हैं। तो यहाँ पर लाइट की प्रोफाइल है, फॉग लैंप आप अलग से लगवा सकते हैं इस कार के अंदर। तो ये सारी चीज़ लाइट प्रोफाइल में मिल जाती है। व्हील साइज़ यहाँ पर चौदह इंच का, फ्रंट में वेंटिलेटेड डिस्क ब्रेक और व्हील कैप आपको मिल जाएंगे। और यहाँ पर सुजुकी का लोगो मिल जाता है। और ऊपर की साइड में देखते हैं तो दो वाइपर इस कार के अंदर हमें देखने को मिल जाते हैं। O R V M body colour और इसी पर इंडिकेटर मिल जाएगा। ऊपर की साइड में देखेंगे तो यहाँ पर एक एंटीना मिल जाता है।
फ्रंट का लुक अगर इस टाइप से देखा जाए तो काफ़ी अच्छा लुक हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। यहाँ पर सुजुकी का लोगो आपको देखने को मिलेगा, फ्रंट में कैमरा और ग्रिल ये देखने को आपको मिल जाएगी। कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने को हमें मिल जाता है। यहाँ पर LED projector headlamp, DRL, indicator, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाती हैं। नीचे आपके फॉग लैम्प मिल जाते हैं विद क्रोम कुछ इस टाइप से। और यहाँ पर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा लुक हमें देखने को मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो काफ़ी अच्छा ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, लगभग एक सौ सत्तर एम एम का। नीचे से कार कवर है। थोड़ा साइड से भी देखेंगे और थोड़ा पीछे से भी मैं एक एक फीचर्स आपको दिखाऊंगा। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा है। अंदर की साइड में हॉर्न, रेडिएटर लगा हुआ है, तो ये सारी चीज़ें हैं। और ऊपर की साइड में दो वाइपर आते हैं। और ये देखेंगे तो यहाँ पर डायमंड कट वाले एलॉय व्हील आपको देखने को मिलेंगे, फ्रंट में डिस्क ब्रेक मिल जाएंगे। यहाँ पर देखते हैं तो 360 व्यू का कैमरा भी मिल जाता है, ओ आर वी एम पर इंडिकेटर।
ये कीलेस एंट्री है, कीलेस एंट्री के साथ में गेट को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद और यहाँ पर पूरा गेट आपको ब्लैक कलर में देखने को मिल जाएगा। पूरी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से आ जाती है। अगर यहीं पर पास में देखते हैं तो इसमें ये देख रहे हैं तो ब्लैक कलर भी डिफरेंट कलर में हमें देखने को मिल रहा है। क्रोम का पार्ट, ये कुछ चारों window power, lock unlock, O R V M set कर सकते हैं, फोल्ड कर सकते हैं। कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन इस कार के अंदर मिल जाता है। सीट की बात करें तो काफ़ी अच्छी सीट है। हेडरेस्ट यहाँ पर आपको मिल जाएंगे सीटों पर और कुछ इस टाइप से सीट बेल्ट भी मिलती है। सभी सीटों पर सीट बेल्ट मिलती है, सिक्स एयरबैग मिलते ही हैं इसमें। और नीचे की साइड में पैंडल मिल जाएंगे, हुड ओपन करने का ऑप्शन, फ्यूल टैंक ओपन करने का option, push start stop button यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन और इलेक्ट्रॉनिक स्टेबल कंट्रोल मिल जाता है। ये आपका एसी वेंट मिल जाएगा। मीटर कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा, ये कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं। तो 220 किलोमीटर की स्पीड भी इसके अंदर देखने को मिल रही है। यहाँ पर स्टीयरिंग पर कुछ इस टाइप से देखेंगे सुजुकी का logo, airbag, mountain control, adjustable steering है। तो ये सारी चीज़ें कुछ इस टाइप से है। और यह आप देख रहे हैं ब्लूटूथ कनेक्ट कर सकते हैं, कॉल रिसीव कर सकते हैं। यहाँ पर देखते हैं तो टच स्क्रीन सिस्टम आपको सेवन इंच का एंड्रॉइड ऑटो एप्पल कारप्ले मिल जाता है कुछ इस टाइप से, ठीक है, जैसा कि आपको सेवन इंच का मिलता है। यहाँ पर हज़ार लाइट मिल जाती है, चारों इंडिकेटर एक साथ जला सकते हैं। ऑटोमेटिक एसी मिल जाता है पूरा कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं। और नीचे की साइड में अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपको चार्जिंग का एक ऑप्शन मिल जाता है, यूएसबी आप कनेक्ट कर सकते हैं, कुछ स्पेस, कप होल्डर और यहाँ पर गियर लीवर कुछ इस टाइप से आपको मिल जाएगा, फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में। और ये इस टाइप से आपको हैंड ब्रेक और सीट बेल्ट कनेक्ट करने का option, manual mirror, light, sun visor, यहाँ पर मिरर मिल जाता है, हैंडल पकड़कर बैठने के लिए मिल ही जाते हैं। और इधर सनवाइज़र पर आपको मिरर नहीं मिलता। तो ये सारी चीज़ कुछ इस टाइप से पूरा डैशबोर्ड आपको देखने को मिल जाएगा। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा लुक इसका देखने को हमें मिल रहा है। और आप कमेंट कर सकते हैं आपको ये कार कैसी लग रही है अंदर से। अगर आप ये कार खरीदना चाहते हैं तो शोरूम पर विजिट कीजिए, एक बार देखिए और फिर इस कार को खरीदिए। कीलेस एंट्री क्रोम के साथ में हैंडल मिल जाते हैं और गेट कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। चारों पावर विंडो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं, लॉक अनलॉक कर सकते हैं और ओ आर वी एम को फोल्ड और यहाँ पर सेट कर सकते हैं इस टाइप से, कुछ यहाँ से कर सकते हैं आप। तो ये सारी चीज़ें मिलती हैं। लेदर का वर्क थोड़ा मिल जाता है। यहाँ पर कुछ स्पेस, बोतल होल्डर और स्पीकर का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें मिलती हैं। सीट की बात करें तो हाइट एडजस्टेबल यहाँ पर सीट आपको देखने को मिल जाएगी। कुछ इस टाइप से आगे पीछे ऊपर नीचे सीट को कर सकते हैं। हेडरेस्ट सभी सीटों पर आपको देखने को मिलेंगे। सभी सीटों पर सीट बेल्ट का ऑप्शन मिलता ही है, ये कुछ इस टाइप से। तो ये काफ़ी अच्छा है। अंदर बैठ कर देखते हैं कैसा लगता है। तो यहाँ पर नीचे की साइड में तीन पैंडल मिल जाते हैं क्योंकि मैनुअल ट्रांसमिशन है। और कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं पुश स्टार्ट स्टॉप बटन भी है यहाँ पर। हेडअप डिस्प्ले का ये है, यहाँ से हेडअप डिस्प्ले ओपन हो जाती है। तो कुछ इस टाइप से, तो ये काफ़ी अच्छा है। और यहाँ पर देखेंगे कुछ इस टाइप से सारी व्यू देखना है और इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन क्रोम के साथ में यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं, पासिंग दे सकते हैं कुछ इस टाइप से। तो ये सारी चीज़ें राइट साइड में मिल जाती हैं, लाइट का पूरा सिस्टम। और यहाँ पर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से आपको पूरा हैंडल स्टीयरिंग देखने को मिलेगा। इधर से आप वाइपर चला सकते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो एडजस्टेबल स्टीयरिंग लेदर वाला है, टिल्ट एंड टेलीस्कोपी, और यहीं से आप म्यूज़िक सेट कर सकते हैं लेफ्ट साइड से, तो ये काफ़ी अच्छा है। और स्टीयरिंग भी बॉटम स्टीयरिंग आपको मिल जाता है, यहाँ से हॉर्न, और उधर की साइड में आपका एयरबैग मिलता है। नाइन इंच का टच स्क्रीन सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर आपके एसी वेंट मिल जाते हैं। और ये पार्किंग मोड पे लगानी है, मतलब सॉरी पार्किंग पे लगानी है तो आप लाइटों को जला सकते हैं। यहाँ पर ऑटोमेटिक एसी आपको देखने को मिल जाएगा कुछ इस टाइप से। तो यहाँ से चार्जर को लगा सकते हैं, यहाँ भी चार्ज लगा सकते हैं, यूएसबी कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर कप होल्डर आपको देखने को मिल जाते हैं। ये आप देख रहे हैं तो गियर लीवर विद क्रोम के साथ में, क्रोम के साथ में हैंड ब्रेक, आर्म रेस्ट यहाँ पर लेदराइज्ड मिल जाता है। कुछ स्पेस इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस टाइप से मिलती हैं। सभी सीटों पर सीट बेल्ट कनेक्ट करने का ऑप्शन, यहाँ पर ऑटो मिरर आपको मिल जाता है, लाइटें मिल जाती हैं। सनवाइज़र में आपको मिरर और लाइट मिल जाती है, हैंडल मिलते ही पकड़ के बैठने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं, इधर भी मिलती है ड्राइवर साइड में।
तो ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिल जाती हैं, सिक्स एयरबैग मिलते ही हैं। तो ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी हैं। क्रूज कंट्रोल स्टीयरिंग पर ही आपको देखने को मिल जाएगा। अब हम दूसरी तरफ चलते हैं और दूसरी तरफ चलने के बाद देखते हैं वहाँ पर हमें और क्या फीचर्स मिलते हैं। जैसा कि दूसरे गेट को हम ओपन करते हैं तब तो गेट को कर लेते हैं ओपन, कीलेस एंट्री है यहाँ पर और ये कुछ इस टाइप से पूरा गेट ब्लैक कलर में आपको देखने को मिलेगा, सेम फीचर्स रहने वाले हैं। और ये कुछ इस टाइप से पूरा डैशबोर्ड साइड से हमें देखने को मिल जाता है। मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर एयरबैग और ग्लव बॉक्स मिल जाता है। पूरी प्रोफाइल अगर हम अंदर से देखते हैं तो कार के अंदर कोई भी कमी देखने को नहीं मिलती। ये कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई बिल्कुल परफेक्ट सारी एक एक चीज़ इसमें दी गई है। और आगे से पीछे की प्रोफाइल देख रहे हैं अंदर केबिन की, तो वो भी अच्छी दिख रही है। तो ये सारी चीज़ इसमें हमें देखने को मिलती है। यहाँ से कर लेते हैं ओपन पीछे वाला डोर और कुछ इस टाइप से। तो यहाँ पर हमें सभी चीज़ मिल जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं क्रोम का वर्क और पावर विंडो पकड़ कर बंद कर सकते हैं, बोतल होल्डर, स्पीकर, तो ये सारी चीज़ें गेट पर ही हमें मिल जाती हैं। अगर अंदर की साइड में देखा जाए तो कुछ इस टाइप से पूरा अंदर की जो प्रोफाइल है हमें देखने को मिलेगी। कुछ इस टाइप से आप देख रहे हैं तो काफ़ी अच्छा लुक हमें यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये देखते हैं पीछे की साइड में, तो इसमें ड्रम ब्रेक मिलते हैं पीछे की साइड में। ये पीछे वाले व्हील में डिस्क ब्रेक नहीं मिलते। फ्यूल टैंक मिल जाता है, यहाँ पर ऑप्शन मिलता है फ्यूल टैंक का, आपको काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक मिल जाता है। और लाइटों की प्रोफाइल जो है एलईडी लाइट यहाँ पर दी गई हैं कुछ इस टाइप से। तो ये सबसे बेस्ट है कि लाइट बहुत सुंदर दी गई है इसकी और पार्किंग सेंसर पीछे मिल ही जाते हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा लुक है यहाँ पर। और Swift लिखा हुआ है यहाँ पर, सुजुकी का लोगो है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका मिरर पर आपको डिफॉगर दिया गया है, लाइट दी गई है। ऊपर की साइड में एंटीना तो है ही। और ये कुछ इस टाइप से मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा लुक है। अगर बूट स्पेस की बात करें तो बड़ा बूट स्पेस मिल जाता है दो सौ पैंसठ लीटर का, तो वो भी काफ़ी अच्छा है कि दो सौ पैंसठ लीटर का हमें बूट स्पेस इस कार के अंदर मिल जाता है। तो हम काफ़ी सामान कहीं भी लेके जा सकते हैं। और लाइट तो आप देख रहे हैं सबसे अच्छी लाइट ही दिख रही है पीछे की साइड में। और यहाँ पर रिफ्लेक्टर भी इसमें दिए गए हैं कुछ इस टाइप से। यहाँ पर नंबर प्लेट का ऑप्शन आ जाता है, नंबर प्लेट लग जाती है आपकी। और नीचे की साइड से देखेंगे तो कुछ इस टाइप से आपको ये पूरी कार देखने को मिल जाएगी। तो मेरे हिसाब से तो भाई ठीक है, आप कमेंट कर सकते हैं आपको कैसी लगी। एक बार बूट स्पेस और दिखा देता हूँ आपको ओपन करने के बाद कैसा लगता है। तो यहाँ पर पार्सल ट्रे भी आती है इसमें। और यहीं पर अंदर की साइड में देखेंगे तो कुछ टूल्स भी हमें देखने को मिल जाएंगे। और यहाँ पर स्टपनी का टायर भी आपको मिल जाएगा। और ये स्पेस काफ़ी अच्छा है। और ये देख रहे हैं तो टूल्स है यहाँ पर। और यहाँ पर देखेंगे तो स्टपनी भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें मिल जाती हैं जो हमारे काम की हैं। तो कंपनी काफ़ी अच्छा ख्याल रखती है। दूर से अगर प्रोफाइल देखते हैं, जैसे कि हम कहीं पर घूमने जाते हैं, बूट स्पेस ओपन कर रखा, तो ये प्रोफाइल आपको देखने को मिलेगी। तो ये भी काफ़ी सुंदर प्रोफाइल हमें देखने को मिल जाती है। इसको करते हैं बंद।
बंद करने के बाद अब जो है अगर थोड़ा दूर से लुक देखा जाए इस कार का तो कुछ इस टाइप से पूरा लुक आपको देखने को मिलेगा। तो ये चीज़ें इसमें आपको मिल जाती हैं। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छे फीचर्स मिलते हैं। प्राइस भी इस कार के ज़्यादा नहीं है जिस हिसाब से फीचर्स इसमें मिल जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद कुछ देखते हैं इस टाइप से पूरा गेट ऐसे ही देखने को मिलेगा हमें। जैसा राइट गेट था वैसे ही लेफ्ट है, लेकिन फीचर्स कुछ कम हो जाते हैं इधर की साइड में, क्योंकि उधर से ही सारा कंट्रोल हो जाता है। एयरबैग और यहाँ पर एसी वेंट, यहाँ पर ग्लव बॉक्स कुछ इस टाइप से विद लाइट। यहाँ पर देखेंगे तो सीट पर बेल्ट मिल जाती है और सीटें काफ़ी सॉफ्ट है इसकी और काफ़ी कंफर्टेबल भी हैं। तो ये सारी चीज़ है। और लुक अंदर का अगर देखते हैं केबिन का तो काफ़ी अच्छा लुक हमें यहाँ पर baleno में देखने को मिल जाता है। काफ़ी सिंपल और काफ़ी कंफर्टेबल कार ये अंदर से आपको देखने को मिलेगी। और कुछ इस टाइप से पीछे आपको देखने को ये ग्लासेस भी ग्रीन ही है, यूवी कट वाला जो क्वार्टर ग्लास है। और यहाँ पर देखेंगे तो कुछ इस टाइप से जो फ्रंट गेट पे था वो यहाँ पर है। बैठ के देखते हैं क्या स्पेस है इसमें। तो स्पेस आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा स्पेस इस कार में आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल है कुछ इस टाइप से, और पीछे की साइड में हेडरेस्ट और काफ़ी स्पेस भी पीछे देखने को मिलेगा। तीन हेडरेस्ट इसमें मिल जाते हैं। यहाँ पर एसी वेंट और चार्जिंग का ऑप्शन दो मिल जाता है। तो ये सारी अच्छी चीज़ें मिलती हैं। सेफ्टी फीचर की अगर बात करें तो एबीएस सिस्टम मिलता है, brake assist, central locking, power door lock, child safety door lock, anti thief alarm, six airbag. इसमें आपको जो है सीट बेल्ट वार्निंग और इसमें क्रश सेंसर मिल जाता है। इंजन चेक वार्निंग का ऑप्शन मिलता है। ऑटो हेडलैम्प हैं इसके, आपको देखने को मिलेंगे अगर आप कार देखते हैं। ये चीज़ें मिल जाती हैं। यहाँ पर फ्यूल टैंक का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर आपका पीछे की साइड में आपको डिस्क ब्रेक नहीं मिलते। और ये टैंक काफ़ी बड़ा है, लगभग आपको इसके टैंक सैंतीस लीटर का मिल जाएगा। एलईडी लाइट्स पीछे आपको मिल जाएंगी, तो ये काफ़ी अच्छा है। baleno लिखा हुआ है, क्रोम का पार्ट यहाँ पर सुजुकी का लोगो, क्रोम का पार्ट, और पीछे कैमरा, वाइपर, डिफॉगर और यहाँ पर लाइट, स्पॉइलर, ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। ऊपर के साइड में एंटीना भी है, पार्किंग सेंसर भी है, ये सारी चीज़ें इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। तो मेरे हिसाब से तो भाई काफ़ी अच्छा है। नीचे की साइड में स्पेस आप देख लो, कुछ इस टाइप से स्पेस भी देखने को मिल जाता है। और इसका बूट दिखा देता हूँ, 318 लीटर का बूट स्पेस इस कार के अंदर आपको मिल जाता है। और ट्रे, पार्सल ट्रे कुछ इस टाइप से मिलती है। अंदर ही आपको स्टपनी का टायर भी मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो स्पेस काफ़ी अच्छा है। अगर कहीं बाहर जाना है, घूमने जाना है तो काफ़ी अच्छे बैग इसमें आ जाते हैं, दो तीन बैग, बड़े बैग आ जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं।
और अभी इसको कर देते हैं हम बंद, लेकिन ये भी काफ़ी अच्छा है। और पीछे की साइड से अगर देखते हैं तो पूरा केबिन इस टाइप से आपको कार का देखने को मिल जाएगा, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। यहाँ से पकड़ कर कर देते हैं बंद, तो ये सारा लुक इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा।
एक बार अंदर चलते हैं, केबिन में अंदर बैठ के देखेंगे कि पीछे की साइड में तो हमें कितना स्पेस यहाँ पर हमें मिलता है। तो हैंडल मिल जाते हैं यहाँ पर क्रोम वाले कुछ इस टाइप से। बाकी सेम प्रोफाइल रहने वाली है, पावर विंडो और यहाँ पर सभी कुछ सेम रहने वाला है जो कि दूसरे वाले गेट में मिलता है। अंदर की साइड में देखेंगे तो कुछ इस टाइप से पूरी प्रोफाइल हमें देखने को मिल जाएगी। अब अंदर बैठ के भी देखा जाएगा कि इसमें स्पेस हमें कितना मिलता है, लेग रूम क्या है, हेड रूम क्या है। तो यहाँ पर देख रहे हैं तो लेग रूम कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। आप लंबी दूरी भी तय करते हैं तब भी थकान महसूस नहीं होगी, तो क्योंकि स्पेस ज़्यादा है। और यहाँ पर देखते हैं तो कुछ इस टाइप से सारी प्रोफाइल देखने को मिलती है। थोड़ा सेफ्टी फीचर की बात करें तो सिक्स एयरबैग तो इस कार के अंदर मिलते ही हैं, seat belt warning, ABS system, EBD और यहीं पर brake assist, ESP, hill hold control और सेंट्रल लॉकिंग, कीलेस एंट्री है, चाइल्ड सेफ्टी लॉक और इसमें एसी, हीटर, ये सब चीज़ आपको मिलती है। तो इसमें किसी भी चीज़ की कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी आपको। अगर बात करें इस कार के प्राइस की, इसके प्राइस क्या रहने वाले हैं, तो काफ़ी कम प्राइस में मिल जाती है। एक्स शोरूम कीमत आपको सात लाख उनतीस हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेगी।
अगर इस कार की बात करें प्राइस की, क्या प्राइस रहने वाले हैं, तो एक्स शोरूम कीमत नौ लाख सैंतीस हज़ार रुपये के समथिंग आपको देखने को मिलेगी। फिर आरटीओ खर्च, इंश्योरेंस, एसेसरी, वारंटी, ये सारी चीज़ें इस कार की अलग से परचेस करनी पड़ेंगी आपको। तो ये सारी चीज़ें मैंने एक्स शोरूम कीमत बता दी। अगर ये कार आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द।